नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आइए हमारे इस यूट्यूब channel online classes by S L Jat पर आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लास है वह है प्रवाह कार्यपुस्तिका गणित कक्षा छः एवं सात के अंतर्गत कार्यपत्रक दस। आज की क्लास में हम कार्यपत्रक दस को हल करेंगे जो पेज नंबर सोलह पर है। आइए शुरू करते हैं। कार्यपत्रक दस, इसमें दक्षताएं दो तीन अंक की संख्याओं में एक दो अंक की संख्याओं से भाग करना, शेष एवं बिना शेष। ठीक है विद्यार्थियों, तो आज की क्लास में हम भाग करना सीखेंगे, समझेंगे। सवाल नंबर पहला है भाग कीजिए। अब हमें ये जो भाग दे रखे हैं इन भाग को हल करना है। क वाला देखिए, छः का भाग देना है हमें छत्तीस में। छः का पहाड़ा बोलेंगे, छः छंग छत्तीस, छः का पहाड़ा हम छः बार बोलते हैं तो प्राप्त होता है छत्तीस। छत्तीस में छत्तीस घटाएंगे क्या बचेगा? जीरो। तो भागफल कितना आया? छः। भागफल है छः, शेषफल जीरो। ख है आठ का भाग बहत्तर में देना है, आठ नम बहत्तर, बहत्तर में से बहत्तर घटाएंगे जीरो, तो भागफल कितना आया? नौ, शेषफल आया जीरो। अगला है ग, नौ का भाग इक्यासी में देंगे, नौ नम इक्यासी, इक्यासी में से इक्यासी घटाएंगे जीरो, तो भागफल कितना आया? नौ, शेषफल आया जीरो। अगला है ग, सात का भाग देना है छप्पन में, सातों अट्टा छप्पन, छप्पन में छप्पन घटाएंगे शेषफल जीरो, भागफल आया आठ, शेषफल जीरो। ठीक है विद्यार्थियों, अगला जो सवाल है सवाल नंबर दो, हल कीजिए। इसमें क वाला है अठारह का भाग देना है हमें सात सौ चौहत्तर में, तो हम अठारह का भाग सतहत्तर में देंगे। अठारह का पहाड़ा बोलेंगे, सतहत्तर से अधिक नहीं हो। अठारह एकम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौपन, अठारह चौक बहत्तर, चार बार अठारह चौक बहत्तर। अब सतहत्तर में से हम बहत्तर घटाएंगे तो कितना बचेगा? पाँच।
और ऊपर से उतारेंगे हम चार, संख्या बन गई चौवन। अब अठारह का भाग हम चौवन देंगे, अठारह का पहाड़ा बोलेंगे चौवन से अधिक नहीं हो। अठारह एकम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, अठारह तिया चौवन, चौवन में चौवन घटाएंगे बचेगा जीरो। तो भागफल प्राप्त हुआ तैंतालीस, शेषफल जीरो। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए अगला जो है ख, सैंतालीस का भाग देना है हमें छः सौ ग्यारह में। सैंतालीस का भाग छः सौ ग्यारह में देना है। सैंतालीस का हम इकसठ में देंगे, सैंतालीस एकम सैंतालीस, इकसठ में से हम सैंतालीस घटाएंगे तो कितना बचा चौदह, और ऊपर से उतारेंगे हम एक, संख्या बन गई एक सौ इकतालीस। अब हमें सैंतालीस का भाग एक सौ इकतालीस में देना है। सैंतालीस का पहाड़ा बोलेंगे एक सौ इकतालीस से अधिक नहीं हो। सैंतालीस का पहाड़ा हम तीन बार बोलेंगे तो एक सौ इकतालीस आएगा। एक सौ इकतालीस में से एक सौ इकतालीस घटाएंगे तो बचेगा जीरो। तो भागफल तेरह, शेषफल जीरो। अगला देखिए, पच्चीस का भाग हमें आठ सौ में देना है। पच्चीस का भाग हम अस्सी में देंगे। पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूने पचास, पच्चीस तिया पिचहत्तर। अस्सी में से पिचहत्तर घटाएंगे बचेगा पाँच, ऊपर से उतारेंगे जीरो। पच्चीस का भाग देंगे पचास में, पच्चीस दूनी पचास, पचास में पचास घटाएंगे बचेगा जीरो। अगला है ग, चालीस का भाग हमें आठ सौ में देना है। चालीस का भाग हम अस्सी में देंगे, चालीस दूना अस्सी, अस्सी में से अस्सी घटाएंगे जीरो, ऊपर से उतारेंगे जीरो और एक बार भाग देंगे तो कितना आएगा जीरो। तो भागफल कितना आया बीस, शेषफल जीरो। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये था दूसरा सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों। अगला जो सवाल है सवाल नंबर तीन, हल कीजिए। अब इसमें जो भाग दे रखे हैं ये भाग हमें हल करने हैं। क है छप्पन में भाग देना है चार का, चार का भाग छप्पन में देंगे। तो विद्यार्थियों हम अलग पेज पे इस भाग को हल कर लेते हैं।
छप्पन में हम भाग देंगे चार का, चार का भाग पाँच में देंगे चार एकम चार, पाँच में से चार घटाएंगे एक, ऊपर से उतारेंगे छः, चार का भाग देंगे सोलह में चार चौक सोलह, सोलह में सोलह घटाएंगे जीरो, तो भागफल कितना है चौदह, कितना आएगा चौदह, यानी चार का भाग छप्पन में देंगे चौदह बार। ख है चालीस में भाग देना है पाँच का, पाँचों अट्ठा चालीस, तो कितना आएगा आठ। ग है तिरसठ में भाग देना है सात का, कितनी बार जाएगा सात नम तिरसठ, नौ बार। अगला है ग दो सौ चौरासी में भाग देना है हमें चार का, चलिए हम भाग देते हैं दो सौ चौरासी भाग देना है हमें चार का, अट्ठाईस में देंगे चार सत्ता अट्ठाईस, अट्ठाईस में अट्ठाईस घटाएंगे जीरो, ऊपर से उतारा चार, चार का भाग देंगे एक बार, चार एकम चार, चार में चार घटाया जीरो, तो भागफल कितना आया इकहत्तर, यहाँ लिखेंगे इकहत्तर। अगला है अंग एक सौ पच्चीस भाग पाँच, हमें एक सौ पच्चीस में पाँच का भाग देना है। चलिए हम देख के देखते हैं, एक सौ पच्चीस में भाग देना है पाँच का, पाँच का बारह में देंगे पाँच दूनी दस, बारह में से दस घटाएंगे दो, ऊपर से उतारा पाँच, पाँच का भाग पच्चीस, पाँच पंजा पच्चीस, भागफल कितना तो पच्चीस में पच्चीस घटाएंगे जीरो, भागफल कितना आया पच्चीस, हम यहाँ लिखेंगे पच्चीस। अगला है तीन सौ चालीस भाग चार, तीन सौ चालीस में हमें चार का भाग देना है, तीन सौ चालीस में भाग देना है चार का, चौंतीस देंगे चार उल्टा बत्तीस, चौंतीस में बत्तीस घटाएंगे बचा दो, जीरो उतारेंगे बीस, चारों पंजा बीस, बीस में बीस घटाएंगे जीरो, तो कितना आया पचासी, हम यह लिखेंगे पचासी। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए अगला है सवाल नंबर चार, भाग के प्रश्नों को हल कीजिए। अब ये जो भाग के प्रश्न है हमें इन्हें हल करना है। अब यह देखिए भाग देना है तीस में पाँच का, पाँच में पाँच का, पचास में पाँच का, पच्चीस में पाँच का, तो और हमें यहाँ भागफल यहाँ इस तरफ लिखना है। पाँच में हम पाँच का भाग देंगे एक बार, पाँच एकम पाँच एक आएगा। तीस में पाँच का भाग देंगे पाँच छंग तीस छः बार। पचास में देंगे पाँच दाए पचास दस बार। पच्चीस में पाँच का भाग देंगे पाँच पंजा पच्चीस, तो यहाँ आएगा पाँच। इसी प्रकार से इनको भी हल करना है।
अब बारह का भाग देना है। ठीक है विद्यार्थियों, बारह का हम एक सौ चौवालीस देंगे और एक सौ अड़सठ, दो सौ चार, तीन सौ चौबीस। तो ये अलग अलग जो भाग दे रखे हैं, इन भाग को हम अलग पेज पे हल करते हैं। जैसे बारह का भाग हम एक सौ चौवालीस में देंगे, बारह एकम बारह, चौदह में से बारह घटाए बचा दो, ऊपर से उतारा चार, चौबीस, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस चौबीस जीरो, तो भागफल कितना है बारह, तो ये आएगा बारह। अब हम एक सौ अड़सठ में देंगे बारह का भाग, बारह का भाग सोलह में देंगे, बारह एकम बारह, सोलह में से बारह घटाएंगे चार, ऊपर से उतारा आठ, अड़तालीस, बारह का भाग अड़तालीस में देंगे, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस में से अड़तालीस घटाएंगे जीरो, भागफल कितना आया चौदह, हम यहाँ लिखेंगे चौदह। अगला देखिए दो सौ चार में हम बारह का भाग देना है, तो हम यह देते हैं दो सौ चार में बारह का भाग, बीस में देंगे बारह एकम बारह, बीस में से बारह घटाएंगे आठ, ऊपर से उतारा चार, चौरासी, बारह का भाग चौरासी में देंगे, बारह सत्ता चौरासी, चौरासी में चौरासी जीरो, भागफल कितना है सत्रह, हम ये लिखेंगे सत्रह। अब हमें तीन सौ चौबीस में हमें बारह का भाग देना है, तीन सौ चौबीस में बारह का भाग, बारह का भाग बत्तीस में देंगे, बारह दूनी चौबीस, बत्तीस में से हम चौबीस घटाएंगे तो कितना बचेगा आठ, ऊपर से उतारा चार, चौरासी, बारह का भाग चौरासी में बारह सत चौरासी, चौरासी में चौरासी घटाएंगे जीरो, भागफल कितना आया सत्ताईस, यहाँ लिखेंगे हम सत्ताईस। ठीक है विद्यार्थियों, अगला देखिए ये सवाल है, इनमें आठ का भाग देना है, इन सभी संख्याओं में हमें आठ का भाग देना है। सबसे पहले अस्सी में हम आठ का भाग देंगे, आठ दाए अस्सी, दस, दो सौ छप्पन में हमें आठ का भाग देना है, हम यहाँ अलग से देके देख लेते हैं।
दो सौ छप्पन में आठ का भाग चौबीस में देंगे, पच्चीस में देंगे, आठ तिया चौबीस, पच्चीस में चौबीस घटाएंगे एक बचेगा, ऊपर से उतरेंगे छः सोलह, आठ दूनी सोलह, तो कितना आया बत्तीस। तो हम यहाँ लिखेंगे बत्तीस। अब हमें दो सौ में आठ का भाग देना है, आठ दूनी सोलह, बीस में सोलह घटाएंगे बचेगा चार, ऊपर से उतारा जीरो, चालीस, आठ पंजा चालीस, चालीस में चालीस जीरो, भागफल कितना है पच्चीस, हम यहाँ लिखेंगे पच्चीस। अब इसमें देखिए एक सौ चौवालीस में हमें आठ का भाग देना है, एक सौ चौवालीस में आठ का भाग, आठ एकम आठ, चौदह में से आठ घटाएंगे छः, ऊपर से उतारा चार, आठ का भाग चौंसठ में देंगे, आठ उल्टे चौंसठ, चौंसठ में चौंसठ जीरो, तो कितना है भागफल अठारह। तो यहाँ भागफल अठारह प्राप्त हुआ। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल विद्यार्थियों, अगला सवाल है सवाल नंबर पाँच, हल कीजिए। अब ये जो हमें भाग वाला देखिए, मैं भागफल शेषफल, भागफल शेषफल, भागफल शेषफल हमें लिखना है इस भाग को दे करके। नौ का भाग पैंतालीस में देना है, तो हमें नौ पंजे पैंतालीस, पाँच बार, भागफल पाँच, शेषफल जीरो। भागफल कितना पाँच रहेगा, शेषफल जीरो। अगला भाग है एक सौ छत्तीस में हमें चार का भाग देना है। ठीक है विद्यार्थियों, भाग दे के देख लेते हैं, अलग से पेज पर भाग दे देते हैं। एक सौ छत्तीस में हमें चार का भाग देना है, तेरह में देंगे, चार तिया बारह, तेरह में से बारह घटाएंगे, बच्चा एक, ऊपर से उतारा छः, सोलह, चार चौक सोलह, सोलह में सोलह घटाएंगे जीरो, भागफल चौंतीस, शेषफल जीरो, भागफल चौंतीस, शेषफल जीरो।
अगला देखिए ग वाला दो सौ सैंतीस भाग पाँच, हमें दो सौ सैंतीस में पाँच का भाग देना है। दो सौ सैंतीस में पाँच का भाग देना है, तेईस में देंगे पाँच चौक बीस, तेईस में बीस घटाएंगे बचा तीन, ऊपर से उतरा सात, सैंतीस, पाँच का भाग सैंतीस देंगे, पाँच सत्ता पैंतीस, सैंतीस में पैंतीस घटाएंगे बचेगा दो, तो भागफल सैंतालीस शेषफल दो। तो हम ये लिखेंगे भागफल सैंतालीस शेषफल दो। अगला है ग एक सौ पैंसठ भाग सात, हमें एक सौ पैंसठ में सात का भाग देना है। देखिए एक सौ पैंसठ में भाग देना है सात का, सोलह में देंगे, सात दूनी चौदह, सोलह में चौदह घटाएंगे तो बचेगा दो, ऊपर से उतारा पाँच, पच्चीस, सात का भाग पच्चीस देंगे, सात तिया इक्कीस, पच्चीस में से इक्कीस घटाएंगे बचा चार, तो भागफल तेईस शेषफल चार, भागफल तेईस शेषफल चार। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये था आपके पांचवा सवाल। अगला सवाल है, एक कक्षा में पैंतीस विद्यार्थी हैं, यदि एक बेंच पर पांच विद्यार्थी बैठे तो कक्षा में कुल कितने बेंचों की आवश्यकता होगी? एक कक्षा में कुल विद्यार्थी कितने हैं? पैंतीस। एक बेंच पर पांच विद्यार्थी बैठते हैं तो कितनी बेंचों की आवश्यकता होगी? तो पाँच का भाग हम पैंतीस में देंगे तो हमें बेंचों की आवश्यकता होगी। हम लिखेंगे बेंचों की आवश्यकता होगी बराबर कितनी? पैंतीस विद्यार्थी हैं, उसमें हम पाँच का भाग देंगे क्योंकि एक बेंच पे पांच विद्यार्थी बैठते हैं, पाँच का भाग पैंतीस देंगे, पाँचों सत्ता पैंतीस, तो कितनी बेंचों की आवश्यकता होगी? सात बेंच। कक्षा में सात बेंचों की आवश्यकता होगी। ठीक है विद्यार्थियों, तो इस प्रकार से हमने आज की क्लास में कार्यपत्रक दस कॉल किया। आप भी इस कार्यपत्रक को समझते हुए हल जरूर कीजिए। विद्यार्थियों, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए।
विद्यार्थियों, आप नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। तो विद्यार्थियों, मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.